नमस्कार, मैं हूं अर्चित और आपका स्वागत है EXCESS BHARAT में। तो चलते हैं आज की मुख्य खबर की ओर।
मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में तिहाड़ जेल में बंद दिल्ली सरकार के पूर्व मंत्री व आम आदमी पार्टी के वरिष्ठ नेता satyendar jain की तबीयत बिगड़ने की शिकायत के बाद आज सोमवार को उन्हें इलाज के लिए safdarjung अस्पताल लाया गया। बता दें कि पिछले हफ्ते सुनवाई के दौरान satyendar jain के वकील ने सुप्रीम कोर्ट में कहा था कि जेल में satyendar jain का वजन करीब 35 किलो कम हो गया है, उनका स्वास्थ्य ठीक नहीं चल रहा है। गौरतलब है कि इससे पहले गुरुवार 18 मई को सुप्रीम कोर्ट ने satyendar jain की जमानत याचिका पर सुनवाई करते हुए प्रवर्तन निदेशालय ईडी से जवाब मांगा था। जस्टिस AS Bopanna और हिमा कोहली की बेंच ने ईडी को नोटिस जारी करते हुए जैन को ये स्वतंत्रता दी है कि वो अदालत की वेकेशन बेंच में राहत के लिए अपील कर सकते हैं। इस दौरान satyendar jain की ओर से जिरह करने वाले वरिष्ठ वकील अभिषेक सिंघवी ने दलील दी थी कि पूर्व मंत्री का जेल में रहने के दौरान 35 किलो वजन घट गया है और वो कंकाल बनकर रह गए हैं, वो कई बीमारियों से ग्रस्त हैं। वहीं additional solicitor general SV Raju ने ईडी की ओर से पक्ष रखा था। उन्होंने कहा था कि हम याचिका का विरोध करते हैं। इस पर अदालत ने अगली सुनवाई की कोई स्पष्ट तारीख नहीं दी और कहा था कि राहत के लिए satyendar jain वेकेशन बेंच में अपील कर सकते हैं।